नमस्ते छात्रों, आज हम इस वीडियो में प्रागैतिहासिक काल के बारे में पढ़ेंगे। तो मैं आपको यहाँ पर एक जानकारी देना चाहूँगी कि प्रागैतिहासिक काल को पढ़ने से पहले हमने जो भारतीय इतिहास का काल विभाजन है उसके बारे में पढ़ लिया है। तो भारतीय इतिहास के काल विभाजन में हमने देखा था कि भारतीय इतिहास का काल विभाजन तीन भागों में किया गया है। वो कौन कौन से हैं? प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल, ठीक है ना। तो इनके बारे में पहले जो इन्फॉर्मेशन दी गई है उसको देखिएगा। इस वीडियो में हम प्रागैतिहासिक काल के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए, मैं आपको यहाँ पे बताऊंगी कि प्रागैतिहासिक काल क्या होता है। प्रागैतिहासिक काल अर्थात प्राग इतिहास प्राग इतिहास का अर्थ क्या होता है? वो प्रागैतिहासिक काल का अर्थ है इतिहास से पूर्व का युग, ठीक है। और जो प्रागैतिहासिक काल है इसका समय है पाँच लाख ईसा पूर्व से दो हजार पाँच सौ ईसा पूर्व। और जो प्रागैतिहासिक काल है इसको तीन भागों में बांटा गया है, पुरापाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल, ठीक है। अब देखिएगा, जो प्रागैतिहासिक काल है इसमें लिखित विवरण नहीं मिला है। इस काल के विषय की जानकारी पाषाण के उपकरणों तथा मिट्टी के बर्तनों व खिलौनों से प्राप्त होती है। इस काल के बारे में जानकारी केवल पुरातात्विक स्रोतों से मिलती है। आदिकाल अर्थात प्रागैतिहासिक काल को वैज्ञानिक शब्दावली में प्लाइस्टोसीन अर्थात अभिनूतन युग भी कहा गया है। पूर्व पाषाण काल में मानव की जीविका का मुख्य आधार शिकार था और मानव सभ्यता के विकास में पाषाणों का बहुत महत्व रहा है। पाषाण से मानव ने भोजन संग्रहित किया, आवास बनाया, कला सीखी, आविष्कार किए। प्राचीनतम कलाकृतियां पाषाणों पर उत्कीर्ण की गई हैं। पाषाणों से आविष्कारों की ऊर्जा अग्नि प्राप्त की। समस्त औजार, हथियार, अस्त्र मानव ने पाषाणों से ही प्राप्त किए। पाषाण अर्थात पत्थर। इसी से आरंभिक मानव के इतिहास को पाषाण युग के नाम से भी जाना जाता है, अर्थात जो प्राग ऐतिहासिक काल है इसको पाषाण युग भी कह सकते हैं। पाषाण युग में स्नेह स्नेह धीरे धीरे क्रमिक रूप से मानव का जीवन अधिक व्यवस्थित होने लगा। इस आधार पर पाषाण युग को तीन भागों में बांटा गया है। पाषाण युग में भी भाई जैसे ये तो भाई उतार चढ़ाव तो आए ही हैं, जैसे जैसे लोगों को थोड़ा थोड़ा ज्ञान हुआ उनमें उनके औजारों में सुधार हुए, उनके रहन सहन के तरीके में सुधार हुए। तो इस प्रकार से जो आपका प्रागैतिहासिक काल है, इसको अपन दूसरे नामों से पाषाण नाम से भी जान सकते हैं। अब यह है तीन भागों में बांटा गया, वो कौन कौन से तीन भाग? पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल। जो पूरा पाषाण काल है वह है पाँच लाख ईसा पूर्व से दस हजार ईसा पूर्व तक था। मध्य पाषाण काल है वह दस हजार ईसा पूर्व से सात हजार ईसा पूर्व और नव पाषाण काल है वह छः हजार या सात हजार या छः हजार ईसा पूर्व से तीन हजार ईसा पूर्व तक था। ठीक है, अब देखेंगे हम सबसे पहले पूरा पाषाण काल के बारे में। तो जो पूरा पाषाण काल है इसके भी तीन उपभाग हैं, वो कौन कौन से? निम्न पूरा पाषाण काल जो पाँच लाख ईसा पूर्व से पचास हजार ईसा पूर्व तक था। मध्य पूरा पाषाण काल पचास हजार ईसा पूर्व से चालीस हजार ईसा पूर्व तक था। उच्च पूरा पाषाण काल चालीस हजार ईसा पूर्व से दस हजार ईसा पूर्व तक था। इन सब के बारे में हम अलग अलग से आगे देखेंगे। फिलहाल हम फिलहाल हम पूरा पाषाण काल के बारे में एक साथ देख लेते हैं। तो पूरा पाषाण काल, संपूर्ण पुरापाषाण काल जो पाँच लाख ईसा पूर्व से दस हजार ईसा पूर्व में यह हिम युग के अंतर्गत आता है। अतः पूरा पूरा पाषाण काल में मानव के अवशेष मुख्य रूप से प्रायद्वीप अर्थात दक्षिणी भारत में मिलते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पत्थरों की मात्रा अधिक मिलती है। मतलब भाई साक्ष्य क्या है, हम कैसे कह सकते हैं कि भाई इस समय जो मानव है उसके अवशेष दक्षिणी भारत में थे? वो इसलिए क्योंकि यहाँ पे पत्थर थे, तो लोग बाग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भाई वहाँ पर लोग बाग रहते थे, उनके अवशेष भी वहाँ पर मिले हैं। जबकि जो उत्तरी भारत है उधर तो हिम हिमयुग था, अर्थात बर्फ थी, वहाँ पे मनुष्य नहीं रह सकता तथा वातावरण भी रहने के अनुकूल है, बर्फ नहीं है, यहाँ पर पत्थरों की बहुलता है। कहाँ पर? दक्षिणी भारत में। इस काल में मनुष्य अपना जीवन यापन खाद्यान्न संग्रह तथा पशुओं का शिकार करके करता था। पूरा पाषाण काल का मानव पर्वत की कंदराओं में रहता था। ऐसे शैलाश्रय प्राप्त हुए हैं। शैलाश्रय क्या होता है? पत्थर को जो काट के जिसमें रहते हैं ना, उसके साक्ष्य हमें प्राप्त हुए हैं। पूरा पाषाण काल में मानव के औजार और हथियार कुल्हाड़ी, पत्थर, तक्षणी, खुरचनी, छेदनी आदि थे, जो परिष्कृत और तीक्ष्ण नहीं थे। आग का आविष्कार भी पूरा पाषाण काल में ही हुआ था। पूरा पाषाण काल में पशु जिनसे मानव परिचित था वो कौन कौन से थे? बंदर, हिरण, बकरी, भैंस, गाय, बैल, नीलगाय, सुअर, बारहसिंगा, गेंडा, हाथी आदि थे, जिनके अवशेष शैलाश्रय की कलाकृतियों से उपलब्ध होते हैं, अर्थात चित्रकला भी उस समय थी।
इस काल का मानव कछुओं एवं मछलियों से भी परिचित था और विभिन्न प्रकार के फलों, पुष्पों, कंदमूल से भी वो परिचित था। अब देखिएगा, कई बार परीक्षा में पुरापाषाण काल के प्रमुख स्थलों के बारे में पूछ लेते हैं, एक आधा क्वेश्चन ऐसा आता है, तो यहाँ पर ध्यान से देखिएगा। सोहन नदी घाटी जो सिंधु की छोटी सहायक नदी है, इस स्थल से पुरापाषाण उपकरणों की खोज 1928 ईस्वी में डी एन वाहिया ने की थी। व्यास तथा सिरसा नदियों के तटीय क्षेत्रों से पुरापाषाण काल के प्रमुख स्थल मिले हैं। पहलगाम, अडियाल, बलवाल, चौटाना आदि इस क्षेत्र की प्रमुख बस्तियां थीं। राजस्थान के थार मरुस्थल के डीडवाना क्षेत्र में लूनी नदी, गंभीरा नदी, चंबल नदी की घाटियों में पुरापाषाणीय पुरापाषाणकालीन पुरातात्विक बस्तियां प्राप्त हुई हैं। गुजरात क्षेत्र में साबरमती, माही, भद्दर नदियों के किनारे पुरापाषाणकालीन बस्तियों के अवशेष प्राप्त हुए हैं। नर्मदा नदी क्षेत्र व विंध्य पर्वतमाला में पुरापाषाणकालीन बस्तियों के अवशेष मिले हैं, जिनमें भीमबेटका, भीमबेटका कहाँ पे? मध्य प्रदेश में, ये भी प्रसिद्ध है। विंध्य से दक्षिण अर्थात ताप्ती, गोदावरी, भीमा, कृष्णा नदियों के किनारे पुरापाषाणकालीन अनेक स्थल जैसे नवासा, कोरेगांव, शिकारपुर आदि मिले हैं। सुदूर दक्षिण में कृष्णा की सहायक नदियों के तटों पर पुरापाषाण युगीन अनेक बस्तियों के अवशेष मिले हैं, जिनमें बागलघोट, पैनियार, गुडियम प्रमुख हैं। बिहार में रासे नदी के तट पर सिंहभूम, बंगाल में दामोदर तथा स्वर्णरेखा नदियों के तटों पर पुरापाषाणीय अवशेष मिले हैं। अब देखिए पुरापाषाण काल से संबंधित तथ्य, महत्वपूर्ण जो नोट्स है वो देखिएगा यहाँ पर। पाषाण काल की आरंभिक अवस्था अर्थात पुरापाषाण का नाम यूनानी शब्दों के आधार पर रखा गया है। सबसे आदिम व्यक्ति को पुरापाषाण कालीन मानव कहा गया है। भारत में ज़्यादातर अवशेष चमकीले पत्थर के निर्मित हैं, इसी कारण इन मानवों को चमकीले पत्थर के मानव कहा गया है। पुरापाषाणकालीन मानव ने अग्नि जलाना सीख लिया था। करनूल जिले की गुफाओं में अग्नि के चिन्ह मिले हैं। हड्डी के उपकरणों का प्रयोग किया किया जाता था। इस काल का मानव होमो सेपियंस अर्थात आधुनिक मानव का उदय इस काल में हुआ था।
अब देखिएगा पूरा पाषाण काल के स्थल, जो महत्वपूर्ण स्थल हैं वो हमने यहाँ पे आपको बताए हैं, वो देखिएगा। नेवासा, नर्मदा नदी घाटी, भीमबेटका, बेलन घाटी, नासिक, नासिक के पास पटने, होमो सेपियंस। अब देखिएगा नेवासा से क्या प्राप्त हुआ, कई बार इनसे पूछ लेते हैं, इसलिए हमने अलग से नोट्स बनाया आपके लिए। तो नेवासा की खोज महाराष्ट्र, मतलब नेवासा कहाँ पे, महाराष्ट्र में है। इसकी खोज एच डी संकालिया ने की थी। यहाँ से मध्य पुरा पाषाण व निम्न पुरा पाषाण काल के उपकरण प्राप्त हुए हैं। संकालिया ने इस स्थल को प्रारूप स्थल घोषित किया है। नर्मदा नदी घाटी हथनोरा, जो कहाँ पे है, होशंगाबाद में, यहाँ से उन्नीस सौ बयासी में प्रथम मानव जीवाश्म मिले तथा यहीं से दो हथिनियों के जीवाश्म भी मिले हैं। कहाँ से? हथनोरा से। भीमबेटका, भीमबेटका कहाँ पे? मध्य प्रदेश में। यहाँ की शैलाएं अर्थात गुफाएं, इनकी दीवार पर कुछ चित्र मिले हैं जिनसे गहरा लाल एवं हरा रंग प्रमुख रूप से भरा हुआ है। ये भी कई बार पूछ लेते हैं, भीमबेटका कहाँ है, ये क्यों प्रसिद्ध है। बेलन घाटी यूपी में है। बेलन घाटी के पास लोहदा नाला से हड्डी की बनी मातृ देवी की मूर्ति मिली है। नासिक के पास पटने, कहाँ पर है पटने? महाराष्ट्र में। यहाँ से शुतुरमुर्ग के अंडे पर रेखाएं खींची हुई हैं। ठीक है, इसके बाद आता है होमो सेपियंस, जिसको आधुनिक मानव कहा जाता है। इसका विकास तीस हजार ईसा पूर्व में हुआ और वो भी पूरा पाषाण काल में ही हुआ। अब देखिए अगला आता है मध्य पाषाण काल। मध्य पाषाण काल का समय क्या है? दस हजार वर्ष पूर्व से सात हजार वर्ष पूर्व तक। यह काल पूरा पाषाण और नव पाषाण काल के मध्य का संक्रमण का काल है। इस काल तक हिमयुग पूरी तरह से समाप्त हो गया था तथा जलवायु गर्म तथा आर्द्र हो चुकी थी, जिसका प्रभाव पशु पक्षी तथा मानव समूह पर पड़ा। बड़े पाषाण उपकरणों के साथ साथ लघु पाषाण उपकरण का प्रचलन भी मिलता है। ये उपकरण एक से आठ सेंटीमीटर लंबे विभिन्न आकार वाले जैसे त्रिकोण, नवचंद्राकार, अर्धचंद्राकार, ब्लेड आदि मिलते हैं। मध्य पाषाण काल की सर्वाधिक महत्वपूर्ण उपलब्धि थी मनुष्य को पशुपालक बनाना, अर्थात मनुष्य अब पशु रखने लग, लगा है। इस काल में आखेट के क्षेत्र में भी परिष्कार हुआ, वह तीक्ष्ण एवं परिष्कृत औजारों का प्रयोग करने लगा। प्रक्षेपास्त्र तकनीकी प्रणाली का विकास इसी काल में हुआ। यह प्रक्षेपास्त्र जो तकनीकी प्रणाली क्या था? छोटे पक्षियों को मारने वाले छोटे छोटे उपकरण। इस काल में तीर कमान का विकास भी हुआ। बड़े पशुओं के साथ साथ छोटे पशु पक्षी एवं मछलियों के शिकार में विकास संभव हुआ।
मध्य पाषाण काल के स्थल कौन कौन से हैं? राजस्थान, दक्षिणी उत्तर प्रदेश, मध्य भारत, पूर्वी भारत, दक्षिणी भारत में कृष्णा नदी के दक्षिण क्षेत्र अर्थात राजस्थान से मेघालय तक व उत्तर प्रदेश से लेकर सुदूर दक्षिण तक प्राप्त हुए हैं। अब देखिए जो इम्पोर्टेंट चीज़ है मध्य पाषाण काल के स्थलों के बारे में, जैसे कि राजस्थान तो बागोर अर्थात बागोर का है भीलवाड़ा, बागोर एवं आदमगढ़ से पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं, जिनका काल लगभग 5500 ईसा पूर्व माना गया है। लेकिन ये अपवाद है क्योंकि पशुपालन का प्रारंभ नवपाषाण काल से माना जाता है। बागोर से पाषाण उपकरणों के साथ साथ मानव कंकाल एवं परवर्ती काल के लोहे उपकरण भी प्राप्त हुए हैं। और दूसरा एक और स्थान है मध्य पाषाण काल से संबंधित, वह है तिलवाड़। फिर है मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में आदमगढ़, आदमगढ़ से भी मध्य पाषाण काल के जो साक्ष्य हैं वो प्राप्त हुए हैं। फिर अगला आता है उत्तर प्रदेश, तो उत्तर प्रदेश के बेलन घाटी, सराय नाहर राय, यहाँ से मानवीय आक्रमण के युद्ध का प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुआ है। यहाँ से स्तंभ गर्त, स्तंभ गर्त आवास हेतु झोपड़ियों का साक्ष्य, ठीक है। तो जो बेलन घाटी सराय नाहर राय है, यहाँ से स्तंभ गर्त के साक्ष्य मिले हैं तथा गर्त चूल्हे के साक्ष्य भी मिले हैं। सराय नाहर राय से आठ संयुक्त गर्त चूल्हे प्राप्त हुए हैं, जो संयुक्त परिवार प्रथा का उदाहरण है। यहाँ से आवास के प्रमाण भी मिले हैं तथा महादहा से भी मध्य पाषाण काल के स्रोत मिले हैं या अर्थात साक्ष्य मिले हैं। गुजरात, गुजरात के लंगनाज और बलसाना से, तमिलनाडु के टेरी समूह से, पश्चिमी बंगाल के वीरभानपुर से और दक्षिण में संगनकल, रेणिगुंटा, तिन्नेवेली मध्य पाषाण युगीन अवशेष यहाँ से मिले हैं। इसी प्रकार पूर्वी भारत में मयूर मयूरभंज, सुंदरगढ़, सेबालगिरी से भी मध्य पाषाण युगीन पुरातात्विक अवशेष मिले हैं। इसी प्रकार मध्य जो पाषाणकालीन युग है उससे संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य देखिएगा। महादहा कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में, तथा सर, सराय नाहर राय भारत में मध्य पाषाण काल के प्राचीनतम स्थल हैं। लंगनाज, महादहा, सराय नाहर राय से गर्त अर्थात जमीन के अंदर के चूल्हे के साक्ष्य मिले, जो हमने पहले बताया है। और यहीं से पशुओं की जली हुई हड्डियां भी प्राप्त हुई है। सांबर क्षेत्र में लेखवा, खैरवा, गोविंदगढ़ से मानव द्वारा वृक्षारोपण के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। अठारह सौ सड़सठ में सी एन कार्लाइल ने सिंहल अर्थात श्रीलंका क्षेत्र से मध्य पाषाण स्थलों की प्रथम बार खोज की थी। सबसे पहला मानव अस्थि पंजर मध्य पाषाण काल से ही मिला है। इसी प्रकार अब हम देखते हैं नवपाषाण काल के बारे में। तो नवपाषाण काल का समय क्या है? सात हजार ईसा पूर्व से तीन हजार ईसा पूर्व। नवपाषाण काल को जॉन लुबाक ने नवपाषाण संस्कृति की संज्ञा दी है तथा गार्डन चाइल्ड ने भी ये कहा है कि नवपाषाण काल, जैसे नवपाषाण काल को जॉन लुबाक ने नवपाषाण संस्कृति की संज्ञा दी है, वैसे ही नवपाषाण संस्कृति गार्डन चाइल्ड ने दी है। इसका कारण यह है कि इस काल में मानव खाद्य संग्राहक से खाद्य उत्पादक की श्रेणी में आ गया। ठीक है, पहले तो वो क्या है, ओनली खाता था, खाना बन, बनाता था, उतना खा लेता था। अब वो क्या कर रहा है, उसका उत्पादन भी कर रहा है, उसका उसको इकट्ठा भी कर रहा है। ठीक है, इस काल में कृषि व पशुपालन का विकास हुआ। कृषि करने लगा मनुष्य, पशुपालन करने लगा और खेती करने लगा। ठीक है, तो नवपाषाण काल में कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य मेहरगढ़, कहाँ पे है मेहरगढ़? बलूचिस्तान, पाकिस्तान, यहाँ से प्राप्त हुआ है। इस काल में स्थायी निवास के प्रमाण भी मिले हैं। गेहूं तथा जौ भी इसी काल में मिले हैं तथा खजूर की एक किस्म भी प्राप्त हुई है। कृषि के लिए अपनाई गई सबसे प्राचीन फसल गेहूं और जौ हैं। पहिए का आविष्कार नवपाषाण काल में हुआ। इस काल से ही पता चलता है कि मनुष्य ने सबसे पहले कुत्ते को पालतू बनाया। ठीक है, कृषि क्रम से अनाज के संग्रह, भोजन की पद्धति हेतु मृद भांडों का निर्माण आरंभ हुआ। कृषि कार्य के लिए पत्थर के उपकरण अधिक धारदार व सुघड़ बनने लगे, उन पर पॉलिश भी होने लगी। अनाज के उत्पादन से जीवन में स्थायित्व की प्रवृत्ति आई तथा ग्राम संस्कृति की स्थापना हुई। तो सबसे पहले ग्राम संस्कृति आई। नवपाषाण काल के स्थल बलूचिस्तान, बलूचिस्तान में मेहरगढ़ और सरायखोल, कश्मीर में बुर्जहोम और गुफकराल, उत्तर प्रदेश में कोल्डी हवा, चौपाती मांडो और महागरा, बिहार में चिरांग, बंगाल में ताराडीह, खेराडीह, पांडु, मेघालय, असम, गारो पहाड़ियाँ और दक्षिणी भारत से कर्नाटक, मास्की, ब्रह्मगिरी, टेकलकोटा, संगेनकल्लू, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश में उतनूर, तमिलनाडु में पोचमपल्ली। ठीक है, यहाँ से नवपाषाण काल के साक्ष्य मिलते हैं। इसी प्रकार दक्षिणी भारतीय नवपाषाण स्थलों की प्रमुख विशेषता है गौशाला की प्राप्ति एवं राख के ढेर की प्राप्ति। तो गौशाला की प्राप्ति, गौशाला कहाँ से प्राप्त हुई है नवपाषाण काल की?
और राख के ढेर कहाँ से प्राप्त हुए है? दक्षिणी भारतीय नवपाषाण स्थल, वहाँ से गौशाला की और राख के ढेर की प्राप्ति हुई है। उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में नवपाषाण युगीन सभ्यता की प्रमुख विशेषता गेहूं और जौ का उत्पादन, कच्ची ईंटों के आयताकार मकान, बड़े पैमाने पर पशुपालन आदि हैं। इसी क्षेत्र में पाँच हजार ईसा पूर्व के बाद से मृद भांडों के अवशेष भी प्राप्त हुए, जो भारत में उपलब्ध प्राचीनतम साक्ष्य हैं। अब देखिएगा बुर्ज होम, तो बुर्ज होम क्यों फेमस है, गुफ कराल क्यों है, विंध्य क्षेत्र क्यों है, कोल्डी हवा क्यों है, इन सब के बारे में आपको परीक्षा में पूछ सकते हैं, इसलिए हमने इनके नोट्स बनाए। देखिएगा बुर्ज होम, यहाँ से गर्त आवास, विविध प्रकार के मृद भांड, पत्थर के साथ साथ हड्डियों के औजार, गेहूं व जौ के अलावा मसूर, अरहर का उत्पादन, औजारों पर पॉलिश आदि के अवशेष मिलते हैं। यहाँ से मनुष्य की कब्र में कुत्ते को भी साथ दफनाए जाने के साक्ष्य मिले हैं। तो कई बार ये क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम्स में कि मनुष्य की कब्र में कुत्ते को भी साथ दफनाए जाने के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं, वो है बुर्ज होम। अब देखिएगा ऐसे भी पूछ सकते हैं बुर्ज होम कहाँ पे है, वो है कश्मीर। गुफ कराल, यहाँ से भी गर्त आवास के साक्ष्य मिले हैं। विंध्य क्षेत्र, विंध्य क्षेत्र में बेलन घाटी क्षेत्र और मिर्जापुर में भी नवपाषाण युग के अनेक स्थल मिले हैं। कोल्डी हवा, यहाँ से चावल के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं। एक और चीज मिली है कोल्डी हवा से, एक तो चावल के प्राचीनतम साक्ष्य, एक मृद भांडों के प्राचीनतम साक्ष्य और झोंपड़ियों के भी साक्ष्य कोल्डी हवा उत्तर प्रदेश से मिले हैं। चिरांद जो कहाँ पे, बिहार में, यहाँ से सर्वाधिक मात्रा में हड्डी के उपकरण मिले हैं। यहाँ से टेराकोटा की मानव मूर्तियां भी प्राप्त हुई हैं। असम व मेघालय, यहाँ से नवपाषाण युगीन स्थल प्राप्त हुए हैं। इस क्षेत्र से प्राप्त मृदभांड विशिष्ट हैं, जिन पर रस्सी से चिन्हित किया गया है और मोती चिपकाए गए हैं। दक्खन में चंदेली, नेवासा, दैमाबाद, एरण, जोखा आदि नवपाषाण स्थल रहे थे। यहाँ के मानव धातु युग में प्रवेश कर गए थे। दक्षिण भारत में नागार्जुन, मास्की, पिक्कीहल, ब्रह्मगिरी, हल्लूर आदि प्रमुख बस्तियां थी। जहां उत्तर भारत, जहां पे उत्तर भारत में गेहूं, जौ एवं चावल के साक्ष्य मिले हैं, वहीं दक्षिण भारत में रागी के साक्ष्य मिले हैं, ठीक है ना। विश्व स्तर पर लगभग 9000 ईसा पूर्व में नवपाषाण काल की शुरुआत हो चुकी थी, लेकिन भारत में इसकी शुरुआत सात हजार, सात हजार ईसा पूर्व में मानी जाती है। तो आज हम हमने यहाँ पर प्रागैतिहासिक काल के बारे में पढ़ा है और भी विस्तृत जानकारी हम आपको अलग अलग वीडियोज़ में देते रहेंगे। भारतीय इतिहास के बारे में हमने और भी information YouTube channel India old days पे डाली हुई है। तो यदि आप लोगों ने हमारे यूट्यूब चैनल IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं करा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और नई नई इन्फॉर्मेशन आप प्राप्त करें। और Facebook पे आप हमें लाइक और शेयर करें और Twitter पे आप हमें फॉलो करें और WhatsApp WhatsApp को आप जो हमारा ब्रॉडकास्ट चैनल है उसको, उससे आप जुड़ें ताकि आपको नए नए वीडियोस मिल सकें। धन्यवाद।